Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए भारत पेट्रोलियम इंडिया की टॉप की ऑयल मार्केटिंग कंपनी जो कि तेल बेचती है, पेट्रोल बेचती है, डीजल बेचती है। देखिए क्वार्टर फोर के नतीजे सामने आए हैं, जरा Profit तो देखो, जरा सोचिए पिछला क्वार्टर यानी कि जो करंट क्वार्टर मैं इसको कहूँगा, अप्रैल मई के महीने में तो तेल बिका ही नहीं, ना के बराबर बिका। जब तेल बिकना बंद हो गया तो Profit कितना होगा, जरा सोचिए। ये तो अभी पिछले क्वार्टर के नतीजे आए हैं जो कि मार्च क्वार्टर तक के थे। अब क्या हुआ है, सारी बातों के ऊपर फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। देखिए BPCL यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसको सरकार बेचने की कह रही है, 74,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, बड़ा शेयर है। और आप अगर देखा जाए तो 341 का इसका प्राइस है, 341 का प्राइस। आप कहोगे यार बड़ा जबरदस्त शेयर है, बड़ा शेयर है, तेल की कंपनी है। अगर आप देखोगे हर नौ रुपये पे एक रुपये कमा के देती है। सेल्स ग्रोथ 16% का है, Profit ग्रोथ तो अभी माइनस में जा रहा है। आप देखिए कितना माइनस में जाता है, अभी रिजल्ट देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में DEMAT account के लिए आप जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उन पर क्लिक करके अपना DEMAT account ओपन कीजिए, तभी तो आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर पाओगे। और हम BPCL के ओर बढ़ते हैं धीरे धीरे। BPCL अभी रिजल्ट आया, साढ़े सात बजे के आसपास रिजल्ट आया। कल की डेट मार्केट में इसका असर देखने को मिलेगा। बात करते हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट की। कंसोलिडेटेड रिजल्ट के ऊपर फोकस करते हैं, किस तरीके से परफॉर्मेंस दी उसके ऊपर फोकस करते हैं। सीधे सीधे देखिए ये सारी फिगर्स जो है करोड़ में है और हम आपको एक एक करके इसके नंबर्स को दिखाएंगे। जरा ध्यान से देखना क्योंकि टोटल इनकम से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ से, और अगर मैं देखूँ 82,230 करोड़ का टोटल इनकम पिछले क्वार्टर यानी कि मार्च क्वार्टर तक, तब तक लॉकडाउन थोड़ा बहुत ही था, लेकिन उसके बाद तो अप्रैल मई तो बिल्कुल खतरनाक हो गया। और अप्रैल मई जब खतरनाक हुआ तो सोचिए कि दो महीने की कमाई गई। ये मान के चलिए अगर मैं इसको मानूं कि 81,000 करोड़ के आसपास का टोटल इनकम जनवरी फरवरी मार्च का था, तो इसका वन थर्ड, वन थर्ड मतलब वन थर्ड भी कहाँ, अभी मई के बाद भी अगर आप देखोगे जून में कितने ही चीज़ें खुल रही है, तो मान के चलिए कि तीस हज़ार करोड़, चालीस हज़ार करोड़, यही एस्टिमेशन होता है रफली रफली अगर आप देखोगे तो। लेकिन पिछली बार कितना था ये 85,000 करोड़, लेकिन इस बार वन थर्ड हो जाएगा रेवेन्यू। अब बात करते हैं टोटल एक्सपेंसेस की। टोटल एक्सपेंसेस को अगर आप देखोगे तो देखिए एक्सपेंसेस बढ़ गए, 80,000 करोड़ से एक्सपेंसेस बढ़ के 84,000 करोड़ हो गए। यानी कि एक्सपेंसेस में भी जब अब आपको यार ये हो क्या रहा है, यानी कि Profit में तो बड़ी गिरावट होगी और Profit में तो बहुत कमी देखने को मिल रही होगी। जब ऐसे अगर आप देखोगे ना, इनकम ज़्यादा है, इनकम कम है, एक्सपेंसेस ज़्यादा है। जब खुद सोचिए भाई आपके खर्चे ज़्यादा है, कमाई कम है, तो आपको क्या होगा, लॉस। तो आपको Profit तो होने से रहा, तो आपको होगा लॉस। इस चीज़ को समझे। अब हम चलते हैं, इसमें बहुत सारे इन एक्सपेंसेस में बहुत सारी कॉस्टिंग मिली होती है, finance cost, employee benefit, excise duty, depreciation, amortisation. उसके बाद फिर यहाँ पे एक मेजर आइटम मुझे देखने को मिला, आगे बढ़ने से पहले इसके ऊपर फोकस करूंगा, जरा ध्यान से देखना। 1300 करोड़ का एक एक्सेप्शनल आइटम मुझे यहाँ पे देखने को मिला, जिसकी वजह से मुझे लग रहा है कि Profit जो है लॉस में कन्वर्ट हो सकता है। देखिए उसके बाद टैक्स एक्सपेंसेस भी हैं, तो टोटल मैं अगर Profit यहाँ पे देखूं बिफोर इनकम टैक्स तो 3000 करोड़ का लॉस ब्रैकेट में अंदर दिया गया, 3000 करोड़ का लॉस। पिछले साल मार्च क्वार्टर में 5000 करोड़ के आसपास का Profit था, इस बार 3000 करोड़ का लॉस। चौंकाने वाली बात लग रही होगी, लेकिन छोड़िए, अभी तो Profit फॉर द पीरियड है, उसको देखेंगे, फिर बाकी चीजें देखेंगे। Profit फॉर द पीरियड अगर मैं यहाँ पे फोकस करूँ, जो मुझे नंबर देखने को मिल रहा है वो कुछ इस तरीके से है। 3131 करोड़ का Profit लास्ट ईयर था, इस बार 1800 करोड़ का लॉस। जरा सोचिए, ये लॉस तो इस क्वार्टर में है, अगले क्वार्टर में क्या हालात होंगे? अगले क्वार्टर में और भी खतरनाक। तेल तो क्योंकि 2 महीने बिका ही नहीं, जब तेल ही नहीं बिका तो कमाई कहाँ से होगी? सीधे सीधी बात है, खर्चा हुआ है, कमाई हुई नहीं है, तो अगले क्वार्टर में यही नहीं, बहुत सारी कंपनीज के जब जुलाई के अंदर जब रिजल्ट आएंगे ना, तब आपको रियल पिक्चर आएगी, यार कंपनीज का तो Profit दिखाई नहीं है तो भाई, बट एक्सपेक्टेड है, सबने कैलकुलेट कर रखा होगा, हिसाब किताब लगा रखा होगा, यही एक्सपेक्टेशन है तो एक्सपेक्टेड है। और आप यहाँ पे सारी चीज़ें आपने देखी किस तरीके से, अब अर्निंग पर शेयर में भी इसका सीधे सीधा असर होगा, घाटा होगा, पूरी डिटेल। तो ये आपने ओवरऑल देखा BPCL यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, एक बड़ी कंपनी सरकार की, और यहाँ पे किस तरीके से कमाई होती है, यहाँ पे कितना रेवेन्यू होता है, कितना Profit होता है, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। 1 लाख करोड़ 2010 में, 2 लाख करोड़, 2.5 लाख करोड़ देखिए, और उसके बाद फिर 2016 में थोड़ा कमी देखने को मिली। अभी रिसेंटली ऑलमोस्ट 3 लाख करोड़ के आसपास पिछले क्वार्टर में टोटल रेवेन्यू था, जो कि आप देख पा रहे हो आप किस तरीके से गिरा। प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, अगर आप देखो 12,000 करोड़, <coughs> 14,000 करोड़, और अभी के टाइम पे गिर के 11,000 करोड़। अब देखिए किस तरीके से जो नंबर आए हैं, आपको और असर देखने को मिलेगा। अब ये तो आपने देखे फंडामेंटल पर्सपेक्टिव से। अगर आप इस शेयर को देखोगे यानी कि BPCL Bharat पेट्रोलियम को देखोगे, आप कहोगे यार शेयर तो बड़ा ही खतरनाक ही है। अगर आप इसकी डिविडेंड देखोगे, डिविडेंड बहुत अच्छा देता है, sales growth, promoter holding, promoter सरकार की होल्डिंग है भाई। अब बात आती है भाई प्रॉफिटेबिलिटी नहीं दिखाएगा तो, कमाई नहीं दिखाएगा तो शेयर कैसे भागेगा। सिचुएशन देखते हैं, बीच में सरकार की जब न्यूज आई थी। अब इस मंथली चार्ट को आप देखिए जरा ध्यान से, 2014 के आसपास ऐसा लग रहा था बिल्कुल कितने बॉटम पे ये शेयर था, लेकिन जब ये रेंज पार हुई, आप इस लेवल को देखिए, ये रेंज पार हुई और जो हम कहते हैं ब्रेकआउट जिसको, और उसके बाद देखिए ये लेवल, उसके बाद देखिए क्या तेजी देखने को मिली, करेक्शन आया आपके लिए एंट्री का मौका। और फिर देखिए मतलब कि कुछ ही टाइम में ये शेयर इतनी तेजी से भागा। इस पॉइंट को देखिए, ये पॉइंट है 140 का, ये टाइम है 2014 की स्टार्टिंग का, और उसके बाद शेयर ने रुकने का नाम नहीं लिया। और ये पीक पॉइंट आप देख सकते हो 2018, से पहले का। चार साल के अंदर एक सौ चालीस रुपए का शेयर सीधे 540 550 के आसपास चले जाता है। फिर शेयर में आती है गिरावट और जनरली लोग जब फंसते हैं, जो पीक पे जाके देखते हैं यार एग्जिट नहीं ले पाते टाइम पे। एग्जिट लेना भाई, एग्जिट लेना कोई फंडामेंटल तो बताएगा नहीं, एग्जिट लेना तो भाई आपको टेक्निकल आपको बताएगा। अब भाई सिचुएशन बेकार हो रही है, निकलने की बारी है, तो जब आप देखोगे निकलने की बारी है तो स्टॉक गिर के कहाँ तक आया, 240। जरा सोचिए किसी ने यहाँ पे एग्जिट नहीं लिया होता तो कितने नीचे वो आता। फिर से देखिए तेजी आई, आपको मौके मिले एंट्री के। देखिए ये करेक्शन आई और एंट्री का मौका होता है करेक्शन रिजॉल्व होने के बाद, दोबारा करेक्शन रिजॉल्व हुआ, एंट्री का मौका। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि आपको हर एंगल से स्टॉक को देखना होता है। फिलहाल दोबारा इस शेयर ने उसी लेवल पर जाने की कोशिश करी जो कि बहुत ही टॉप का रेजिस्टेंस था और वहीं से शेयर नीचे धकेला गया और देखिए 250 के लेवल पे अभी रिसेंटली मार्च के लोज में ये यहां तक आया। अब एक दो तीन चार पांच महीने की जबरदस्त गिरावट और फिर एक महीने की तेजी। कई लोग इन तेजी के चक्कर में कहते हैं अरे यार खरीद लो, आ गए, फंस जाते हैं। लेकिन मैं फिर से कहूंगा थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ा सा आराम से समझिए चीज़ों को और उसके बाद खरीदिए। अगर मैं अभी के सिचुएशन के हिसाब से यहाँ पे इसमें देखूं शेयर को, तो ये पॉइंट आपने देखा बियरिश क्रॉस बना, ये वीकली चार्ट है। बियरिश क्रॉस के बाद आप देखिए किस तरीके से फिर से ये बियरिश क्रॉस बना हुआ है अभी के टाइम फ्रेम पे। अब स्टॉक में आप लोअर हाई, यहीं से आप अगर देखोगे तो एग्जिट लेने वाला यहीं से एग्जिट ले गया था। अब आप कहोगे कैसे, अब आप देखोगे इस पैटर्न को आप कहोगे ट्रिपल टॉप पैटर्न, लेकिन मैं इसको कहूंगा देखिए लोअर, लोअर हाई मुझे मिला, लोअर लो मेरा यहाँ पे कंफर्म हुआ, उसके बाद मुझे अगले रैली पे निकलना ही था। और देखिए ये देखिए आप क्लियर कट पिक्चर आपके सामने है। और ऐसी छोटी छोटी पिक्चर्स देखिए रिटेल इन्वेस्टर जनरली मिस करता है क्योंकि वो देखता है कि सस्ते में है खरीद लो। अब देखिए यहाँ पे जाके थोड़ा रिवर्सल देखने को मिला था, अच्छा रिवर्सल मैं इसको कहूंगा। और इस पूरे पॉइंट को अगर आप देखोगे तो एक रैली फिर ये करेक्शन आया था और करेक्शन का रिजोल्यूशन हुआ था आपका 360 पे। ये बढ़िया एंट्री का मौका था, पूरी तेजी, लेकिन फिर से वही सिंपल सिचुएशन भाई आपका देखिए लो बन रहा है, ये देखिए लोअर हाई बन गया, अब तो निकलने की बारी है, अगर नहीं निकले तो निकलिए, 440 से पहले निकलिए, नहीं तो 440 वोल्ट के करंट आपके सामने आएंगे। करंट सिचुएशन में देखते हैं, आप देखिए करंट सिचुएशन में रिजल्ट आपको बहुत पेनफुल लग रहा होगा, लेकिन जो अभी वीकली की सिचुएशन है वो बहुत अच्छी लग रही होगी, क्योंकि ये लेवल देखिए ये हाई पार हुआ है, तेजी जरूर देखने को मिल रही है, लेकिन अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हो तो आपके पास ये पॉइंट से नीचे नहीं जाना चाहिए शेयर, अदरवाइज आपके पास फिर कहोगे यार लोअर हाई बनने के बाद लोअर लो बन गया, ये चीज है। अगर यहाँ पे तेजी आती है और ये पिछला हाई भी पार होता है तो और भी अच्छी बात है, बट सिचुएशन कुछ और ही कह रही है। और क्या कह रही है, वीकली पे आप ये देखिए कि ऑलरेडी आपके पास बियरिश क्रॉस बना हुआ है। बियरिश क्रॉस बनने के बाद ज्यादा से ज्यादा अगर तेजी यहाँ पे आती है तो मुझे लगता है कि ये लेवल 370 के आसपास का लेवल स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा और यही लेवल जो है इसका प्रायर रेजिस्टेंस भी है, तो काफी इंपॉर्टेंट होगा ये लेवल। अगर ये लेवल क्रॉस हो जाता है तो तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं और सरकार इसमें हिस्सेदारी बेचने की बात बार बार करती है तो उसकी वजह से शेयर में फिर से तेजी आ सकती है, जैसा कि पहले भी आई है। डेली टाइम फ्रेम को देखते हैं, देखिए बार बार देखिए मैं रिटेल इन्वेस्टर पर्सपेक्टिव से बात करता हूं और आपको कभी भी ये नहीं कहूंगा कि आप बिल्कुल बॉटम पे जाके चीजों को खरीदो, क्योंकि जब शेयर गिरता है ना तब आपके पैसे को आपको कोई वो नहीं कहेगा कि भाई यस बैंक में, टाटा मोटर्स में। देखिए सिचुएशन समझिए, थोड़ा पॉजिटिविटी आने दीजिए, ऐसे शेयर की तरफ जाइए अभी स्टॉक स्पेसिफिक, जैसे कि करंट टाइम किसका है, फार्मा का है, करंट टाइम किसका है, कंजम्पशन वाली थीम्स का है, तो उनकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होइए फिलहाल। देखिए तेजी करेक्शन अच्छी बात है भाई, करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी, फिर से तेजी आ रही है, पॉजिटिव बात है। और अगर आप देखोगे यहाँ पे पिछली बार 50 EMA डेली ने इसको रिजेक्ट कर दिया था और इस बार भी वही 50 EMA डेली के पास है और ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कल का जो रिजल्ट जो आज इसका आया है वो इस शेयर को यहाँ से नीचे धकेलने की कोशिश जरूर करेगा, बिल्कुल ध्यान देना है। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.